भारत ना गवरव पूर्ण इतिहास नी साथे लोकोनी आस्था जुडाएली छे लोकोनी आज आस्था ने मान आपी ने अमबाजी बहुचराजी बाद पावागर धामनी काया पलट करवा मावी छे प्रधान मंत्री नरेद्र मोधिये करेला संकल्प थी पाँच दायका अने आजादीना सित्तेर वर्षु बाद पावागर दे एज आस्था साथे नवु रूप अप्पमावी छे आधुनिक ताना उप्योग थी पवित्र धामने विश्वो फलक पर थान मड़ी छे सर्दार साहिबना नेत्रुत्वमा गुजराथी सोमनात मंदिर ना जर्णों ध्वार्ती थे हती जरे आजना समय मा भारत मां मंदिरों ना पुन निर्माण अने जर्णों ध्वार नों संकल्प देशना यशस्वी प्रधानमल्तरी नरिंद्र मोधी लिदो छे जिमना नेत्रुत्वमा देशना प्राचीन अने आध्यात्मिक सुप्रसिद यात्रधामों नी काया पलट थे रही छे जिमन जग विख्यात यात्रधाम पावागड होई के अंबाजी, सोमनात होई की काशी विश्वनात, केदारनात होई के राम मंदिर सपना जब संकल्प बन जाता है, और संकल्प जब सिध्धी के रूप में नजर के सामने होता है, तो उसका आनंद कितना हो सकता है, इसकी आपकल्प ना कर सकते हैं कई वर्षों के बाद, पावागड माकाली के चरणों में आकर के, कुछ पल बिताने का, आशिरवाद प्राप्त करने का सोभागे मिला, मेरे लिए जीवन की बड़ी धन्य पल है। यात्रधाम पावगड परना मंदिर नो पुन्ह विकास बैत तबक्का मा करवा मावियो छे। पुन्ह विकास ना प्रधम तबक्का नो उद्घाटन प्रधान मंत्री द्वारा आ वर्ष्णी शर्वाक मा एप्रिल मा करवा मावियो तू। आमा मंदिर ना पाया आने परिशन नो तरण स्तरे विस्तरण, स्ट्रीट लाइट, सिस्टिवी सिस्टम वगिरे जिवी सुविधावनी स्थापना नो समावेश थाई छे। तलप ना कर सकते हैं पांच शताबदी के बाद और आजहादी के 75 साल बीतने के बाद पांच सताबदी तक माकाली के शिखर पर धजा नहीं पहरी थी। आज माकाली के शिखर पर धजा ये पल हमें प्रेरणा देती हैं और हमारी महान परंपरार संस्कृति के प्रती समर्पीत भाव से जीने के लिए हमें प्रेरित करती हैं आज आस्ता साते प्रधान मंत्री मोधिये इतिहास रची दिदो। जुना मंदिर मां माताजी ना शिखर नी जग्याए नवु शिखर बनावी तेना पर ध्वज दंड पुना स्थापित करी ने पावगण मंदिर नी काया पलट करवामावी छे आउ माताजी ने जग्याए न शिखर न शिखर न शिखर धालट करती हैं सी नरेंद्र माई मोदीच करी सके कि जेवे आखा भारत वरस्त ने जे मंदीरों छे एनो पन काया पलट करी नाखी जे ये बदल नरेंद्र भाई साहिब नो खुब-खुब आबार मारुजू जय हीं जय बारत नरनी धasında खुब-खुब मात्र काया कलपच नहीं। परन्तु आस्ता ने कोई आच नावे ते माटे माताजीना प्रागटि अस्थान ने यथा स्थिती राकवा माव्यू छे पहला जयां लोकोंने उभा रहवानी जग्या नोती त्यां आजे 100 लोकोंनी शम्ता धरावतू नवीन मंदिर छे जरे पावागण पर्वत पर माची थी रोपवे ना अपर स्टेशन सुधी 22 बगत्यानों नौ निर्मान करवा माव्यू छे त्यां आजे पवित्र यात्रधाम पावगण सुविधाती सज्ज थे गे उछे माता के दर्वार का काया कल्प और द्वजारोहन मैं समयता हूं हम भक्तों के लिए शक्ति उपाशकों के लिए इससे बड़ा उपहार क्या हो सकता है और मा के आशिरवात के बिना यह संभोव भी कहां हो सकता है यहां स्रीकाली का मंदिर को लेकर जो कार्य हुए है उसमें एक खास बात और है महा काली मंदिर का इतना भव्य स्वरूप दिया गया लेकिन इस पूरे काम में घर्ब ग्रू में मूल स्वरूप अक्षुन रखा गया नवीन मंदिन ना निर्मार्णी वाद करिये तो पावगण पहाड नी टोच पर पायो बनावी ने परिसर ने विशाड बनावा मावियू छे परिसर मा पहला अने बिजा माडे आनुशांगिक सुविधा उभी कराई छे जरे माताना गर्ब ग्रू मां मूड स्थापन ने यथावत राखवा मावियू छे आकड़की वाद करवा मावे तो मंदिर नो जिर्णो ध्वार अंदाजित 12 करोना खर्चे जरे समगर संकुलना विकास कामो 125 करोना खर्चे संपन करवा माविया जिमा सित्ते टका राज्य सरकार ध्वारा अनि त्रीस टका खर्च पावागण मंदिर ट्रस्ट ध्वारा करवा मावियू हतो गुजरात सरकार पवित्र तीर्थ यात्र धाम बोड अनि ट्रस्ट का सह्योग थी आ सेवा यग्न सफड थे हो छे पावागण धाम मा आवतास्व दाड़ुवनी सुवीदामा वदारो था एते माटे राज्य सरकारे रुप्या एक्सो एक्वीश करोण ना खर्चे मंदिर परिशन नो विस्तार करयो छे साथेज तड़ेटी ना माची विस्तार मा यात्रिकोने पूर्ती पायानी सगल उपलब्द करावा माटे आवनार दिवशो मा रुप्या सानत्रिस करोण ना खर्चे काम हाद दरनार छे गुजरात मा आद्रणी स्री नरेंद्र भाईना मार्ग दर्शन मा प्रवाशन प्रवुत्री ने खूब वेग मलेो छे गुजरात मी पवीत्र भुमी पर अनेक प्रतिष्टित देवस्थानों छे तेना काराणे आजे पिल्ग्रिमेज टुरिजमनों राज्यम मा मोटा पाये विकास थेयों छे जारे प्रवाशोनी संख्या वदे त्यारे तेने अनुकुर सगवड तावो युक्त स्वच्छने सुन्दर यात्र दामों होई ते पण जरूरी छे राज्य सरकार यात्रिकोनी प्रात्नाने परेटन बनने सुगम बने ते माटे सतत प्रहत्न सील छे आना परेटा में गुजरातना यात्रादामों बव्य बनी रहा छे प्रतान मंत्रे नरेंद्र मोदी ये 500 वर्स बाद जे ध्वजा रोहन करियो अने तेना साक्सियों जे छे ते सव कोई भक्तो पन बनिया छे स्थानिक आगेवानों छे ते ओ आपनी शाते छे तेओ पासे थी जाणवाना प्रयास करें जे विकास कामोना पर लोकार पन ठ्याए चे त्यारे या जे भाविक भक्तो जे आऊशे तो तेओ ने कए प्रकार नो लाब मलशे शुकेशो आजे जे द्वजा रोहन थाईू एक एतियासिक दिवस आजनो बनी रहो औने हवे जे लोकार पन पन थाया छे के लाग विकास कामो ना काम पून थायू चे वाकी डेलू काम फेस थ्री मां सरूत हसे आजू बाजू ना तमाम राज्यो ना नज्जिग ना मज्य प्रदेश ना महराष्ट ना राजस्तान ना तमाम धर्मिक प्रजाजनो खुप सारी त्यानो लाप लेशे अने हवे आ विकास ने ध्यान मा राखी अने जे धर्मिक प्रजाजे आना करता चार गणी धर्मिक प्रजा आ विकास ना कामों ने ध्यान मा राखी नहीं दर्सन नो लाब लेशे अने नजीक मा आ पावागाड हालोल अमारा पंचमल जिल्लानो पन घणो सारो विकास तसे पावागड नेध्यासिक पावागड ने ध्यान वारा की नुए नवा विक आसके लोकोगों ने लाब मढलवा नुचे सूचे नौ आभाण गे जूना किता समझ थी पावागड पावागड नो श्ती यौ गजाने पावगड यात्रधाम नो नवीनी करण मात्र आटला सुधीज सीमित न रही जए वदू सुविधावती सज करवा मातेनु आयोजन पण अत्यार्थी करी नाखवा मावियू छे आगामी आयोजन अंतर्गत पहाड उपर जे दूधियू तड़ाव छे तेनो पण विकास करवा मावियू छे दूधिया तड़ाव औने छासिया तड़ाव ने जोड़नारो एक परिक्रमा पत पण तैयार करवा मावशे यग्य शाडा गोजन शाडा परियाटको माटे भक्ति निवास औने छासिया तड़ावती माताजीना मंदिर सुधी लिफ्ट जिवी सुविधावनों पर निर्मान करवा मावशे साते साते मांची पासे अधिती गुरू अने मल्टी लेवल पार्किंगों पर निर्मान करवा मावशे आस्ता के साथ साथ तिर्थों और मंदुरों के विकास में आधुनिक तक्णी का इस्तेमाल किया जा रहा है सभी तिर्थों परियात्री सुविधाओं का विकास किया गया है गुजरात के तिर्थों में अब दिव्यता भी है शान्ती भी है समाधान भी है संतोज भी है और इससे बड़ा सुख क्या हो सकता है पवगण म थहला विकास कार्यों विकासनी हार मालाने दर्शावई रहाचे मंदिरना जुर्नों ध्वारती प्रवासनशेत्रशन विकासनी गतिवत छे आ तेर्थों अंने मंधिरों मा आवनार श्रठधाड़वों पोतानी साथे अनेक नवित तक लईन आवेचे अने तेना थी आविस्तार मां पर्याटन प्रभुत्ती मां वधारो थावानी साते साते रोजगार मां पर वधारो थाशे पंच महार मां पर्याटनी सभावनावनी साते साते अहीना युवानों आटे मोटी संख्या मां नवी तको उभी थाई रही छे विकास नुवा कार्य पावागड ने देशना महत्वना परियटन स्थर्तरी के उबरी आवामा मदद करशे सिल्प का भी प्रचार पुसार होता है पावागर्चे विकास से मंदिर में आने वाले सद्धालों के संग्या बढ़ेगी तो उसका लाप बडोदा हो पंचमाल हो इस पूरा वारा वनवासी पट्टा हो हमारे आदिवासी भाई बहनों सब के जीवन में बहुत बड़ी ताकत भरने वाला है जो स्रद्धालों मंदिर में आएंगे वह यहां से विरासतवन भी जाएंगे विरासतवन प्रकूती परियावरन परंपर और आयुरुवेट जैसे विश्वमपर देश के लिए एक बड़ा आकर्षन और परिणा का केंदर बन सकता है इसी तरह आर्के लोज को देश में प्रमुख परियाटन सल के रूप में उभरने में मदद करेंगे कि जे सद्योती प्रतिक्षा थी कि पावागणा कालिका माताजेना मंदिर उपर दजा जोवा मरती नती शिकर खंडीत अतू मंदिर नव निर्मित थाई शकतू नतू अथाक प्रयोत्ना नांते मंदिर नव निर्मित थाईू अत्यारेजे विकास कामानू भुमी पुजन थाई गयू छे खात मुरत थाई चे एमा अन्नक्षेत्र थाई रहू छे जमा एक साथे पांसोती वधारे वेक्तियों जमी शक्ष एक विशराम भुरु बने रहाए ची है मंदिर नी पासेज अमें एक यगना शाड़ा बने रहाए ची है माची माँ बे फ्लोर नू पार्किंग बनावी रहा चे के जेथी करी ने पार्किंग नी सगवड उभी थाए अने एक नानू मजानू गेस्ट आउस पण जे लोको रात रोकावा मागे चे एवालोको माटेरी एपड द्याउस्ता आपने उभी करी रहा चे ये शिखर द्वच केवल हमारी और आस्था और आध्यात्यों का ही प्रतिक नहीं है ये शिखर द्वच इस बात का भी प्रतिक है कि सदियां बदलती है यूग बदलते हैं लेकिन आस्था का शिखर सास्वत रहता है प्रतिक आस्था का शिखर सास्वत रहता है बड़ोद्राय मने जाने एक बालकने मास साचवे एकलो पोतापणानों भाव मारी पूरी विकास यात्रामा बड़ोद्राय मने योगदान हूँ क्या रहे न भूली शें जन्मदात्री मा के आशिरवार लिए उसके बार जगत जन्नी मा काली के आशिरवार लिए और अभी मात्रो शक्ती के बिराट रूप के दर्शन करके उनके आशिरवार लिए अन्या एह वालो जो एक ब्रेक बाद वेलकम बैग गुजरास सरकारे अनेक योजनाओ द्वारा युवानो माटे रोजगारी ना द्वार खोले आशे आवी जे एक रोजगार लक्षी मुख्यमंत्री एप्रेंटिस योजना द्वारा अनेक युवानो ने अपाई रही छे रोजगार नी खास तालिम युवानो कमपनियों माँ तालिमनी साथो साथ वेतन मिडवी पोतानी कारकिर्दी तरफ आगणवधी रहाशे युवानो ने रोजगारी ने तालिम आपवानो प्लेटफॉर्म इटले मुख्यमंत्री एप्रेंटिस योजना युवानो ने रोजगारी और योग्य प्लेटफॉर्म मले ते माटे राजिसरका अद्वारा पहली एप्रिल बेजर अढ़ाना रोज मुख्यमंत्री एप्रेंटिसिप योजना शरू कर्वमा अबिहती आयोशना अंतरगत 14 वर्ष्टी वधू उमर ना कोईपणु निद्वार इंडरस्ट्रियल तालिम माँ जोडा इशकेचे तोमारी टीम राजे ना अमुक श्रहर माजई मुख्यमंत्री एप्रेंटिसिप योजना नला भार्तियो अने आयटियाई ना प्रिंसिपल ने मली योजना विशिवाद करी हती तेमनी पासे थी जानिये कि शूचे मुख्यमंत्री एप्रेंटिसिप योजना द्वार्का जिल्ला मा आयटियाई मा युवानो एप्रेंटिसिप मा विवित कोर्स वारा रोज़कारे ने विपुल तको प्राप्त करी दाया चे द्वारका जिल्ला मा कल्यानपूर, खंभालिया, भाणवदने द्वारका खाते आईटी आई मर्फते टेक्निकल कोर्स करी नगरपालिका पीजी विसील तेमज खांगी कंप्रियों मा सारा पगार साथे युवानी मा रोजगारी मिलवी पकभर्थे रहाचे एप्रेंटिशिप मा विविद कोर्स द्वारा रोजगारी निविपूल तको प्राप्त करी रहाचे, सरकार द्वारा आईटी आई संस्ताओं मा टेक्निकल कोर्स शरू करवा मा अगूशे, जेने लईने खांगी कंप्रियों मा रोजगारी नितको वधी शे द्वार का जिल्ला मा मुख्य मंत्री अप्रेंटिशिप यूशना हीठाड लाभ मिलवता विध्यार थी हुए, राजी सरकार नो आभार मानिव शे जिल्ला मा मुख्य मंत्री अप्रेंटिशिप यूशना अंतरगत अरेक विध्यार्थियों ITI मा विवित कोश मा अभ्यास करी तालिम ले रहा चे जिमा वायर मैन, डीजल मेकानिक, कंप्यूटर ओपरेटर, CNC, VMC ओपरेटर सहेतना विवित कोश मा वर्जबेजा रिक्विस दर्म्यान अनेक विध्यार्थियों अभ्यास पूर्णे करियों छे वोख्या मंत्री अपरेंटिश ये प्योचन अंतर्गत तालिम माठे नाम नोंध्वा माव्याहता जेमा आट सोगन चालिस युवानों अलग-अलग संस्ताव मा अपरेंटिश तरीके तालिम रेरे आचे जेमा PGVCL कचेरी, SD वर्क्षोप, खानगी कंप्नियों मा विविद अपरेंटिश करी तालिम लेवानी साथे पांच हजार थी 9,000 रुप्या सोधी नूज टाइपैन मिल विर्या आचे जे थी परिवारनी आर्थिक स्तिती पड मजबूत बरी छे पांच हजार रुप्या दी 9,000 रुप्या स्टाइपैन मजबूत बरी तालिम लेवानी तालिम लेवानी त्याना योजना ना लाभार्थियों साथे वात करी बुज आईटी आई ना एप्रेंटिशिप एडवाईज जगदीश बारुट जणावेशे क्या योशना हेठळ रुजगारी मिलवा मांगता युबानूने आईटी आई माथी एप्रेंटिशने तालिम बाद रुजगारी आफामावेशे 1901 ना काईदा प्रमाणे येवी कंपनी के जेमा सोथी वधू लोको काम करे चे तीवी कंपनियों मा एप्रेंटिशने राखवो फरज्या चे गुश्रात मा एक लाख लोकोंनी आईयोशना हेठळ रुजगारी आपानो निर्धार करवा माग्यों चे जेनी सामे हैं सी हजार युवानुए रोजकारी मिलवी हती आने हाल पन वधूने वधूलोको रोजकारी मिलवी रहा चे पारत सरकार्णों जेव एक चे 1961 नो कोईपन कंपनी जे च्वती वधारे मानसों साथे चला उती वोई एक एप्रेंटिश मिनीमम राखो ये सिखाव तरीके आ योजनानों इंप्लिमेंट 1961 थी करवा माँचे जेव तेरे गुजरास सरकार्मा बहुँ बहुडा जोस्ती चाले चे अने मोटा टार्गेट थी ये त्यारे एप्रेंटिश चासाट के वी गेटको भूजमा करे लिया ती त्यार बाद एप्रेंटिश करया पुछी एक एक्जाम आवे छे जे एप्रेंटिश ने एक्जाम क्लियर करो एमा पास तेया पुछी वी एस नी एक्जाम बार पड़े ए वी एस माट एलिजिबल थाई एप्रेंटिश ने एक्जाम पास करया बाद देच आनले तो तो